दोस्तों ये देखिए, मैं आज lalmohan की रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। शायद पहले आपने इस मिठाई को कभी नहीं बनाया होगा और ना ही खाया होगा, क्योंकि ये जो lalmohan है ना, एकदम अलग तरीके से और एकदम यूनिक न्यू मिठाई है। एकदम अलग तरीके से मैं बनाना बताऊंगी। घर में रखे सामान से आप इसे बना सकते हैं, बहुत ही सस्ते में ये बन जाती है और इतना टेस्टी होता है ना कि इसके आगे गुलाब जामुन तो कुछ भी नहीं है। मुंह में जाते ही ये घुल जाने वाला मिठाई है। आप देख पा रहे हैं कितना जूसी है और अंदर का इसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही गजब की मिठाई बन के तैयार होती है। बनाना बहुत ही आसान है, झटपट ये बन भी जाएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा, आप सभी को ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। इस मिठाई को बनाने के लिए मैं 250 ग्राम गाजर रखी हूँ। दो ही गाजर है पर ये बड़ा साइज़ का है तो ये 250 ग्राम है। मैं इसका ऊपर का स्किन निकाल दी थी और बहुत बढ़िया से साफ़ कर ली गाजर को। अभी मैं गाजर को थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में काट के और मिक्सी के जार में डाल लेती हूँ, क्योंकि हमें गाजर को पीसना है। तो आप चाहे तो बड़ा टुकड़ा या छोटा टुकड़ा कर सकते हैं, पर छोटे टुकड़ों में करिएगा तो बहुत जल्दी से पीस के तैयार हो जाएगा और इसके बड़े छोटे चंक्स नहीं रहेंगे। तो इस तरीके से मैं गाजर को पतला पतला काट ली और अब मैं मिक्सी का ढक्कन लगा लेती हूँ और बढ़िया से इसे पीस लेती हूँ। तो ये देखिए गाजर हमारा पीस गया है। बिना पानी का हम इसे पीसे हैं, पानी नहीं डाले हैं और इस तरीके से हम बढ़िया से इसे पीस लिए हैं। एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाइएगा, थोड़ा सा दरदरा रहेगा तो चलेगा, पर बहुत मोटा भी नहीं रहना चाहिए। तो अभी हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई डाल दिए हैं और इसमें हम दो चम्मच घी डाल रहे हैं। घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसमें गाजर जो पीस के रखे हैं इसको डाल देंगे और गाजर को हम दो तीन मिनट के लिए भून लेते हैं ताकि गाजर का कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए और इसमें बढ़िया सी कलर भी आ जाए और थोड़ा सा इसमें जो पानी है ना एक्स्ट्रा गाजर का वो थोड़ा सा सूख भी जाए। तो इस तरीके से दो से तीन मिनट भूनने के बाद अब आप देख पा रहे हैं गाजर का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और इसमें जो मॉइस्चर था ना वो भी थोड़ा कम हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक कप suji डाल देंगे। ये वही suji है जिसे हम उपमा या हलवा बनाते हैं। तो इसको डाल दिए हैं और इसी गाजर के साथ इसको बढ़िया से मिला लेंगे। इसमें पानी या दूध डालने की ज़रूरत नहीं है, गाजर का जो मॉइस्चर है ना उसी से ये suji फूल जाता है। तो अच्छे से मिला लेंगे गाजर में हम suji को। और अब हम क्या करेंगे, गैस बंद कर देते हैं और इस suji को ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए ताकि बढ़िया से suji फूल जाए। और अभी ये मिश्रण काफ़ी गर्म भी है तो इसे हम खुला में ऐसे छोड़ेंगे तो ऊपर से ये सूख जाएगा, इसलिए बढ़िया से मिला लेने के बाद अभी हम इसको ढक देंगे और ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो इस तरीके से 2-3 मिनट आप suji डालने के बाद भी मिक्स कर लीजिएगा। उसके बाद इसे ढक के रख दीजिएगा 10 मिनट के लिए।
दस मिनट बाद ये अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा, एकदम ठंडा नहीं होगा, थोड़ा सा गर्म रहेगा, तभी आप इसको अच्छे से मसल के चिकना कर लीजिएगा। तो ये देखिए दस मिनट हो गया है, मैं इसे हाथ से छू पा रही हूँ, ये थोड़ा सा गर्म है, पूरा ठंडा नहीं हुआ है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसे हम हाथ से मसल के थोड़ा सा चिकना कर लेते हैं। इस तरीके से कर लेने से ये डो फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए मैं हाथ से मसल के और इसे चिकना कर ली, ये डो जैसा हो गया है। तो अभी हम इसको साइड में रख देंगे। और ये देखिए थोड़े से काजू, बादाम और इलायची मैं रखी हूँ। मिठाई के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम ये ड्राई फ्रूट रखे हुए हैं। तो इस ड्राई फ्रूट का हमें पाउडर बना लेना है। तो मिक्सी के जार में मैं इस बादाम काजू को डाल ली और इसी के साथ इलायची का छिलका हटा के उसको भी डाल दी थी और इसका पाउडर मैं बना ली। अब आप देखिए थोड़ा सा मैं मावा रखी हूँ, ये होममेड मावा है। तो इसी में हम ये ड्राई फ्रूट का जो पाउडर बनाए हैं इसको डाल लेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच शुगर पाउडर डाल लेते हैं ताकि अंदर से थोड़ा सा मीठा लगे। बहुत ज़्यादा शुगर पाउडर नहीं डालिएगा, बहुत कम ही डालिएगा, थोड़ा सा मिठास आ जाए बस इसीलिए। ऐसे तो मावा मीठा ही होता है, पर इसमें हम ड्राई फ्रूट का पाउडर डाले हैं तो मावा का जो मीठापन है वो कम हो जाएगा। तो वही बैलेंस करने के लिए एक चम्मच इसमें हम शुगर पाउडर डाल के और अच्छे से मिला लिए हैं। तो अब हम इसका हम छोटा छोटा सा बॉल्स बना के तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से छोटे छोटे से लड्डू जैसा आप बना के रख लीजिए ताकि फीलिंग करने में आसानी हो और बार बार हाथ धोने की ज़रूरत ना पड़े। तो इस तरीके से सारे बॉल्स को हम तैयार कर लिए हैं, मावा वाले बॉल्स को। और अब हम चाशनी बना के रख लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए एक कटोरी चीनी ले लिए हैं और जितना चीनी है उतना ही पानी डाले हैं और गैस ऑन कर दिए हैं और चीनी घुलने तक हम चाशनी को पहले पकने देंगे। तो जितना आप चीनी लेंगे उतना ही पानी लीजिएगा और चीनी घुलने के बाद पाँच मिनट तक और चाशनी को उबलने दीजिएगा। तो आपका चिपचिपा सा चाशनी बनके तैयार हो जाएगा। हमें गाढ़ा चाशनी नहीं चाहिए या कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। मैं थोड़ा सा इसमें फूड कलर डाल दी और अब हमारा चाशनी बनके तैयार हो गया है। तो अभी मैं मिठाई बना लेती हूँ। तो हम गाजर और सूजी वाला डोजो बना के रखे थे, उसमें से थोड़ा सा बड़ा पोर्शन लेंगे, हथेली पे घुमा के चिकना कर लेंगे, थोड़ा सा उंगली की सहायता से बढ़ा लेंगे और ये मावा वाला जो बॉल है बीच में डाल के इस तरीके से फील कर लेंगे और फिर से इसे चिकना करके थोड़ा सा दबा देंगे। तो इस तरीके से हम सारे मिठाई को पहले बना के रख लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। इसी तरीके से मैं और भी बना के रख लेती हूँ। उसके बाद एक ही साथ इसे हम फ्राई करेंगे। बनाना मिठाई को बहुत ही आसान है और गजब की ये मिठाई बनके तैयार होती है। देखने में ही ये बहुत बढ़िया लगेगा और खाने में तो आप पूछिए मत, बहुत ही अच्छी मिठाई बनके तैयार होती है और बहुत सस्ते में।
तो फीलिंग में अगर आप मावा नहीं डालना चाहते हैं तो डेसिकेनेट कोकोनट में दो चम्मच मिल्क पाउडर और एक चम्मच दूध मिला के अच्छे से मिला लीजिएगा और फिर उसको भी स्टफिंग कर सकते हैं। तो अभी आप देखिए मैं कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए डाल दी थी और इसमें हम एक एक करके ये मिठाई को डाल देंगे। तेल में डालते ही हम इसमें करछी नहीं लगाएँगे। जब ये नीचे की साइड से थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा फिर हम इसको पलट देंगे और इस तरीके से उलट पलट के हम इसे बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट में ये फ्राई होके तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से हम ये मिठाई को उलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे ताकि ये अंदर तक बढ़िया से सीख जाए। और ये देखिए हमारा मिठाई एक बैच का जो है वो फ्राई होके तैयार हो गया है। बहुत बढ़िया से इसके ऊपर कलर आ गया है। उलट पलट के मैं दोनों तरफ से अच्छे से सुनहरा कलर आने तक इसे फ्राई कर ली। तो अब आप देख पा रहे हैं इसके ऊपर कितना बढ़िया कलर आ गया है। अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ और दूसरे बैच का भी मिठाई जो है इसी तरीके से हम फ्राई करके रख लेंगे। बहुत बढ़िया अभी से ही ये देखने में लग रहा है ना, चाशनी में डालते ही ये चाशनी को बढ़िया से एब्जॉर्ब कर लेता है और खाने में बहुत मज़ा आता है। तो इसी तरीके से मैं सारे मिठाई को फ्राई करके निकाल लेती हूँ और एक ही बार हम चाशनी में ये सारे मिठाई को डाल देंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया गजब की मिठाई बन के तैयार होती है। यकीन मानिए दोस्तों, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को ये मिठाई बहुत पसंद आएगी। तो सारा मिठाई को हम फ्राई कर लिए हैं और अब हम चाशनी में इसे डाल देते हैं। चाशनी भी गुनगुना है और मिठाई भी थोड़ा सा ठंडा हो गया है, एकदम गरम गरम निकाल के हम चाशनी में नहीं डाले हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है एकदम तेल से निकालते ही मिठाई को या गुलाब जामुन को आप चाशनी में डाल देते हो ना, तो उसका स्किन जो है ऊपर से सिकुड़ जाता है या कभी-कभी स्किन भी निकल जाता है। तो गुलाब जामुन हो या lalmohan हो, जब भी आप बनाएं उसको पहले अच्छे से फ्राई करके निकाल लीजिए, फिर चाशनी को थोड़ा सा गुनगुना रहने दीजिए, उसके बाद सारे मिठाई को एक ही साथ चाशनी में डिप करके रख लीजिए। तो अभी मैं इस मिठाई को बस 20 मिनट के लिए चाशनी में डिप करके रहने देती हूँ, उसके बाद ये सर्व करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए 20 मिनट के आसपास हो गया है और ये lalmohan जो है बढ़िया से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लिया है। आप देख पा रहे हैं फूल के कितना बढ़िया बड़ा-बड़ा हो गया है और देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। तो कम खर्चे में, कम मेहनत में बहुत ही बढ़िया मिठाई बनके तैयार होती है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, एकदम यूनिक और न्यू मिठाई है, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। और इसकी खास बात यह है कि आप एक बार इस मिठाई को बना के रख लेंगे तो हफ्तों तक इसे आप फ्रिज में रख के और सर्व कर सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। बहुत बढ़िया है मिठाई बन के तैयार होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो है ना बहुत कमाल की ये मिठाई, आपने कभी ट्राई किया था गाजर की ये अनोखी मिठाई? बहुत ही टेस्टी बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा।